हेलो फ्रेंड, अभी आपका rrb भोपाल की तरफ से ग्रुप डी का रिजल्ट आ चुका है। अब इसके बाद नंबर है गुवाहाटी का, तो गुवाहाटी की तरफ से भी यहाँ पे जारी कर दिया गया रिजल्ट। हम बेसिकली बात कर रहे हैं कट ऑफ कितना गया है। तो अगर यहाँ पे देखा जाए कट ऑफ, थोड़ा इसको जूम किया जाए, आप देख सकते हो ये है rrb Guwahati का। यहाँ पे आपका इस बार का जो रिजल्ट है वो थोड़ा नॉर्मलाइज नॉर्मलाइज और परसेंटाइल के रूप में दिया है। तो यहाँ पे आप देखिए ओपन कैटेगरी है एक, ओपन का मतलब इसके अंदर सारे हैं और एक्स सर्विसमैन, तो दो भाग में बांटा है। जो भी जितने नॉर्मल वाले बच्चे हैं वो ओपन में है, बाकी एक्स सर्विसमैन जो आर्मी से रिटायर हैं वो इसमें आते हैं। तो इनमें भी कैटेगरी है। तो ओपन में अनरिजर्व की अगर हम बात करें तो यहाँ परसेंटाइल, परसेंटाइल स्कोर कितना गया है 96.88। अगर हम बात करें यही भोपाल की तो वहाँ पे 96.64, लगभग आपका परसेंटाइल सेम है। यहाँ भी है, ये आपका गुवाहाटी का, ये है आपका भोपाल का, तो परसेंटाइल आपका लगभग सेम है। अगर हम बात किया जाए नॉर्मलाइज मार्क्स की तो मार्क्स यहाँ पे कम गया है। नॉर्मलाइज मार्क्स कितना गया है यहाँ पे गुवाहाटी में सिर्फ 60.31। अगर हम बात करें यही भोपाल की, भोपाल में आपका गया है sixty five point something six four. तो अगर आप यहाँ पे देखोगे पाँच नंबर, पाँच नंबर का डिफरेंस बहुत होता है, तो आपका यहाँ पे गुवाहाटी में कम गया है पाँच नंबर, भोपाल में पाँच नंबर ज़्यादा गया है। अगर वहीं आप बात करें सीधे अनरिजर्व के बाद ओबीसी, तो ओबीसी और अनरिजर्व को कंपेयर करते हैं। अनरिजर्व का आपका गया है सिक्सटी, ओबीसी का यहाँ पे कट ऑफ गया है फिफ्टी। तो ओबीसी का अगर आप देखोगे कट ऑफ तो ये आपका रो मार्क्स नहीं है। रो मार्क्स अगर बढ़ता है घटता है उसके बाद जो नंबर आता है वो आपका नॉर्मलाइज होता है। ये आपका गया सिर्फ पचास नंबर, वहीं बात किया जाए अनरिजर्व का तो वो गया है साठ, यहाँ पे आपका दस नंबर का अंतर है। और एससी में गया है आपका फोर्टी सेवन, एसटी में गया है थर्टी सिक्स। तो एसटी में अगर आए आप तो आपका छत्तीस नंबर पे ही क्या है सिलेक्शन हो जाएगा। फिर इसके बाद देखते हैं आपका ईडब्ल्यूएस में, तो ईडब्ल्यूएस का अगर आप देखोगे तो यहाँ पे गया है चालीस, भोपाल में भी ईडब्ल्यूएस का चालीस नंबर गया है। तो भोपाल में सबसे कम गया था ईडब्ल्यूएस का। और अगर बात करें गुवाहाटी में तो सबसे कम किसका गया है, एसटी का गया है, कितना गया है thirty six point nine zero. तो ये है आपका कट ऑफ। इसके बाद अगर बात किया जाए एक्स सर्विसमैन तो उनको भी आप देख सकते हो, यहाँ पे एक्स सर्विसमैन का गया forty three, unreserved. Ex serviceman में ईडब्ल्यूएस नहीं होता है तो इसलिए आप देखोगे यहाँ पे कोई ईडब्ल्यूएस नहीं है। ये गया है ओबीसी का फोर्टी वन, एसटी का गया फोर्टी और एससी का गया है थर्टी सेवन। तो अब तक का यही अपडेट है। तो जो भी आगे अपडेट आएगी उसको हम लेके आएंगे। तो चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर भी कर देना। Thank you for watching this video.